नमस्कार दोस्तों, अभी अभी SSC MTS 2022 के नोटिफिकेशन आउट हो चुके हैं और इस बार वैकेंसी लगभग 11000 प्लस है, जिसमें MTS के 10,880 अप्रॉक्स और हवलदार के 529 वैकेंसी है। ये टेंटेटिव है, बाद में इसमें बदलाव हो भी सकती है। ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करने का डेट 18 जनवरी से 17 फरवरी तक है और पेमेंट करने का डेट 17 फरवरी रात के 11 बजे तक है और ऑनलाइन पेमेंट करने का डेट 19 फरवरी रात के 11 बजे तक का है। और जन अगर ऑफलाइन चालान जनरेट करना चाहते हैं तो वो भी 19 फरवरी रात के 11 बजे तक का है। सबसे बड़ी बात यह है कि एसएससी ने अपना कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन का डेट अप्रैल में रखा है, जो कि सबसे बड़ी बात। वैकेंसी की बात करें तो MTS की वैकेंसी 10,880 अप्रॉक्स है और हवलदार सीबीआईसी की वैकेंसी 529 अप्रॉक्स है। बात की जाए अगर एज लिमिट की तो इस बार एसएससी ने एज लिमिट को 1 जनवरी 2023 से काउंट करेगा, जो MTS की कुछ पोस्ट के लिए 18 से 25 साल और अन्य कुछ पोस्टों के लिए 18 से 27 साल रखी गई है और हवलदार के लिए भी 18 से 27 साल रखी गई है। अब बात करते हैं सबसे बड़े बदलाव की जो एग्जाम pattern की है। इसमें दो सेक्शन बनाए गए हैं, एक सेक्शन में मैथ और रीजनिंग और दूसरे सेक्शन में जीके और इंग्लिश। इस बार मैथ और रीजनिंग के 20-20 क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन की वैल्यू 3 मार्क्स होगी, जबकि दूसरे सेक्शन में जीके और इंग्लिश के 25-25 क्वेश्चन होंगे और इसमें भी एक क्वेश्चन की वैल्यू 3 मार्क्स की होगी। सेक्शन 1 की परीक्षा के लिए 45 मिनट टाइम दिए जाएंगे और सेक्शन 2 की परीक्षा के लिए भी 45 मिनट टाइम दिए जाएंगे। लेकिन बड़ी बात यह है कि सेक्शन 1 सिर्फ qualifying नेचर का होगा और जिसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, जबकि पूरा मेरिट सेक्शन 2 पे बनेगी जिसमें नेगेटिव मार्किंग 1 नंबर होगी। बात करते हैं मैथ के सिलेबस की, तो इसमें number system, LCM HCF, decimal fraction, relation between numbers, fundamental arithmetic, BODMAS, percentage ratio, work time, direct inverse proportion, average, simple interest, profit loss, discount, area perimeter, basic geometric figures, distance time, line and angles, data interpretation और ग्राफ्स के और स्क्वायर स्क्वायर रूट्स के क्वेश्चन रहेंगे। अगर रीजनिंग में देखी जाए तो number series, coding decoding, analogy, direction, similarities, jumbling, analysis, non verbal reasoning और डायग्राम से और कैलकुलेशन संबंधित। इसके अलावा कैलेंडर और क्लॉक की भी क्वेश्चन आ सकते हैं जो सिलेबस में मेंशन किया गया है। बात करते हैं जनरल अवेयरनेस की, तो इसमें सोशल स्टडीज जैसे इतिहास, भूगोल, art and culture, civics, economics, इन सबसे क्वेश्चन बनेंगे और इसके अलावा जनरल साइंस जो 10th standard के मेंशन किए गए हैं। इंग्लिश में देखा जाए तो vocab, grammar, sentence structure, synonyms, antonyms और टेस्ट कंप्रीहेंशन के साथ साथ पैराग्राफ भी आ सकता है।
हिंदी माध्यम के छात्रों के लिए एक सुनहरा अवसर है, अगर वो अपनी इंग्लिश पे अच्छी पकड़ बनाते हैं तो इस एग्जाम में MTS में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। बात करें फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की तो मेल के लिए 1600 मीटर 15 मिनट में वॉक करना है और फीमेल के लिए 1 किलोमीटर 20 मिनट में वॉक करना है। दोस्तों, एसएससी एग्जाम रिलेटेड और रेलवे एग्जाम रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशंस, एग्जाम पैटर्न और सभी तैयारी के बारे में जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर।